स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर से एक नए लेक्चर में। दोस्तों आज की video main हम सभी पढ़ेंगे मेथड ऑफ bee keeping यानी मधुमक्खी पालन करने की विधियां। दोस्तों जो मधुमक्खी पालन करने की विधि है वो दो विधि है मुख्य रूप से। पहली विधि का नाम है Indigenous मेथड यानी कि देसी विधि या पुरानी विधि, और जो दूसरी विधि है उसका नाम है Moderm मेथड जिसका मतलब है आधुनिक विधि या नई विधि। तो इस video main हम केवल आपको, अ, पुरानी विधि या Indigenous मेथड के बारे में ही अच्छे से समझा पाएंगे। बाकी Moderm मेथड के लिए हम नेक्स्ट video main मिलेंगे और वहाँ पर आपको अच्छे से समझा देंगे। इसमें हम आपको बताएंगे पुरानी विधि क्या है और इसमें कितने तरह के छत्ते बनाए जाते हैं, मूवेबल हाइव क्या है, फिक्स हाइव क्या है, और इसमें जो छत्ते से शहद प्राप्त किया जाता है उसकी क्या विधि है, और पुरानी विधि में ऐसी कौन-कौन सी खास कमियां रह गई जिसकी वजह से हमें Moderm मेथड की खोज करना पड़ा। तो ये सारा डिटेल हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे, लास्ट तक बने रहिए। आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं इस विधि से संबंधित या मेथड ऑफ कीपिंग या मधुमक्खी पालन करने की विधियों से संबंधित एग्जाम में सवाल कैसे पूछा जाता है। तो देखिए सवाल इस तरह से पूछ लिया जाता है। यहाँ पर देखिए मैंने सवाल लिखा हुआ है, describe the methodofbeekeeping यानी मधुमक्खी पालन करने की जो विधि है उसका वर्णन करिए। तो अगर ऐसा सवाल आपको एग्जाम में मिल जाता है तो आप हेडिंग डाल देंगे मेथड ऑफ bee keeping और वहाँ पर आप बता देंगे, देखिए यहाँ पर इस तरह से जैसे मैंने हेडिंग लिखा हुआ है, आप एग्जाम में ऐसे हेडिंग लिख देंगे और बता देंगे कि मधुमक्खी पालन करने का जो मुख्य उद्देश्य है यानी bee keeping का जो मुख्य उद्देश्य है वो अधिक से अधिक शहद प्राप्त करना या फिर प्योर रूप में शहद को प्राप्त करना है। बाकी जो मेथड ऑफ bee keeping यानी मधुमक्खी पालन करने की विधियां हैं वो दो विधि है। पहली विधि है Indigenous मेथड और दूसरी विधि है, अ, Moderm मेथड। तो इसे लिखेंगे कैसे आप देख लीजिए। हेडिंग डालने के बाद आप लिखेंगे, बहुत ही आसान मैंने लिखा हुआ है, देखिए the aim of bee keeping is to get more and more honey, यानी कि मधुमक्खी पालन का उद्देश्य है अधिक से अधिक मात्रा में शहद को प्राप्त करना, इन प्योर फॉर्म का मतलब शुद्ध रूप में। आगे लिख देंगे there are two method of bee keeping यानी मधुमक्खी पालन करने की दो विधियां हैं। दोनों को आप नीचे पॉइंट वाइज दिखा देंगे। पहली विधि का नाम दिखा देंगे Indigenous मेथड और दूसरी का नाम दिखा देंगे, अ, Moderm मेथड। अब नीचे जो है दोनों में से एक हेडिंग आप डाल देंगे Indigenous मेथड और इसमें आप बता देंगे कि जो, अ, पुरानी विधि है मधुमक्खी पालन करने की उसी को Indigenous मेथड कहते हैं और यह विधि शोधित नहीं है यानी कि अशोधित है और काफ़ी निर्दयी तरह की यह विधि है। इसमें मधुमक्खियों की या उनके लार्वा प्यूपा की हत्या कर दी जाती है मधु यानी शहद को निचोड़ते समय, इसलिए इसको, अ, क्रूएल या क्रूड टाइप की विधि कहते हैं। तो देखिए इस बात को आप यहाँ पर नीचे लिख देंगे the old method is called indigenous method यानी जो इसकी पुरानी विधि है इसी को Indigenous मेथड कहते हैं।
This method is very crude and cruel type. यह मेथड काफ़ी क्रूएल टाइप की है, यानी कि निर्दयी तरह की है, और क्रूड का मतलब अशोधित है, इसका शोधन नहीं किया गया है। और फिर इसके बाद आप नीचे हेडिंग डाल देंगे हाइव। हाइव मीन्स होता है छत्ता। तो आप इसमें बता देंगे कि जो पुरानी विधि यानी Indigenous मेथड है, इसमें दो तरह के छत्ते बनाए जाते हैं। एक का नाम है वाल अथवा फिक्स्ड हाइव और दूसरे का नाम है मूवेबल हाइव। वाल या फिक्स्ड हाइव जो होता है यह कहीं पर फिक्स होता है। अब कहाँ फिक्स हो, हो सकता है? किसी दीवार में फिक्स होता है, यानी मधुमक्खियाँ दीवार में खुद ही बनाती हैं फिक्स, ये पूरी तरह से नेचुरल होता है, उसे मधुमक्खियाँ ही बनाती हैं, इसमें मानव का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। बाकी आ, किसी मोटे पेड़ की टहनी पर भी यह छत्ता हो सकता है, पूरी तरह से फिक्स होता है और नेचुरल होता है, यानी मधुमक्खियाँ इसको स्वतः बनाती हैं, इसमें मानव का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। बाकी जो दूसरा मूवेबल हाइव है यह लकड़ी के बॉक्स के अंदर बनाया जाता है, यानी एक लकड़ी का बॉक्स बना दिया जाता है, बॉक्स के दोनों कोने पर गेट बना दिया जाता है, छोटे-छोटे छेद यानी जगह बना दी जाती है। देखिए यहाँ पर मैंने बनाया हुआ है, इस तरह से एक बॉक्स रहेगा और बॉक्स के दोनों कोने पर छोटे-छोटे छेद रहेंगे, जिससे मधुमक्खियाँ एक गेट से मधुमक्खियाँ अंदर जाती हैं और एक गेट से मधुमक्खियाँ बाहर निकल जाती हैं। इसको मूवेबल हाइव इसलिए कहा जाता है क्योंकि लकड़ी का बॉक्स होता है, इसे आप अपनी इच्छा अनुसार किसी सुरक्षित प्लेस पर रख सकते हैं, ताकि इसी तरह का प्राकृतिक अगर आपदाएँ हैं, जैसे बारिश आ रही है, आंधी तूफान है, तो ऐसे में इनका नुकसान ना हो। आप इस प्रकार इसे सुरक्षित स्थान पर रख सकते हैं, इधर उधर ले जा सकते हैं, इसीलिए इसको मूवेबल हाइव कहा जाता है। कभी-कभी तो मधुमक्खियाँ इस बॉक्स को सिक्योर स्थान समझ करके खुद ही आकर के इसमें बैठ जाती हैं, यानी आकर के अपना आगे का कार्यक्रम जारी कर देती हैं, यानी छत्ता बनाना शुरू कर देती हैं। कभी-कभी तो इसमें जो बी कीपर होता है खुद से ला करके इसमें मधुमक्खियों को रखता है। मधुमक्खी को कैसे ला करके रखा जाता है इसको हम नेक्स्ट video main आपको डिटेल में समझा देंगे। तो इसको लिखेंगे कैसे, अब देखिए पहले तो आप हेडिंग डाल देंगे हाइव, इतना लिखने के बाद हेडिंग डाल देंगे हाइव और लिख देंगे two type of hives are used in indigenous method, यानी जो Indigenous मेथड या पुरानी विधि है उसमें दो तरह के छत्तों का प्रयोग किया जाता है। bee keeping का मतलब, अ, मधुमक्खी पालन करने के लिए, दैट इज यानी वो कौन-कौन से हाइव यानी कौन-कौन से छत्ते हैं। तो पहला देखिए वाल आर फिक्स्ड हाइव और दूसरा है मूवेबल हाइव। ये दोनों पॉइंट दिखाने के बाद दोनों में से पहला पॉइंट आप हेडिंग डाल देंगे वाल आर फिक्स्ड हाइव। बिल्कुल जैसे मैंने अरेंज किया हुआ है इसी तरह का आप एग्जाम में अरेंज करिएगा ताकि एग्जामिनर को मार्किंग करते समय कोई प्रॉब्लम ना हो और हेडिंग देख करके थोड़ा मोड़ा उसके अंदर पढ़ करके अच्छे से आपको नंबर दे सके। बाकी अगर बिना हेडिंग वगैरह का आप वैसे लिख देंगे तो उसका कम प्रभाव पड़ता है। जैसे मैंने अरेंज किया है इसी तरह का अरेंज करेंगे तो बहुत अच्छा आपको अंक प्राप्त होगा। तो पहली हेडिंग आप डाल देंगे वाल आर फिक्स्ड हाइव और उसमें लिख देंगे It is purely natural type of comb, यह पूरी तरह से प्राकृतिक कॉम्ब यानी प्राकृतिक छत्ता होता है। This comb bees themselves prepare at any space on the wall tree, यानी कि यह जो छत्ता होता है, दिस कॉम्ब, यह छत्ता बी देमसेल्व्स प्रिपेयर, मधुमक्खियां स्वयं बनाती हैं, एट एनी स्पेस किसी जगह पर, ऑन वॉल यानी किसी दीवार पर बना सकती हैं मधुमक्खियां, या फिर किसी पेड़ पर ये छत्ता बना सकती हैं। पेड़ की टहनी से लटकता हुआ छत्ता आप देखे होंगे। इस तरह का अगर कोई मोटा पेड़ है, ये इसकी मोटी टहनी है, ये कोई मोटा पेड़ है, तो यहाँ से आप इस तरह का बड़ा सा लटकता हुआ छत्ता देखे होंगे, या किसी दीवार से भी लटकते हुए छत्ते को देखे होंगे। तो आप समझ गए होंगे ये छत्ता पूरी तरह से नेचुरल होता है, इसे मधुमक्खियाँ स्वयं बनाती हैं और या तो किसी दीवार पर ऐसे फिक्स कर देती हैं, बनाती हैं, या फिर किसी मोटे पेड़ की टहनी से लटकता हुआ यह छत्ता आप देखे होंगे। इसके बाद देखिए हेडिंग आप डाल देंगे मूवेबल हाइव, इसमें लिख देंगे it consist of hollow wooden empty box, यह लकड़ी का एक खोखला बना हुआ बॉक्स होता है। और फिर आगे and placed in any secure area, और इस बॉक्स को अपनी इच्छा अनुसार किसी सिक्योर एरिया में रख सकते हैं। The box has two holes, यानी इस बॉक्स के अंदर दो छेद होता है, दो होल होता है, मैंने यहाँ पर दिखाया हुआ है। वन इज फॉर इंट्रेंस, यानी एक होल जो होता है एंट्री करने के लिए होता है, यहाँ से मधुमक्खियाँ एंट्री करती हैं। अगर एक ही होल है तो भी काम चल जाता है, लेकिन दिक्कत क्या होती है कि अब उसी छत्ते से मधुमक्खियाँ निकल रही हैं और उसी से कोई एंट्री कर रही है मधुमक्खी, तो बीच में लड़ जाती हैं या साइड देना पड़ता है। कभी ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है तो मधुमक्खियों का साइड देने में समय लगता है, तो वो जल्दी जल्दी अपना काम नहीं कर पाती हैं। उनका काम क्या है, बाहर से शहद को ला करके छत्ते में रखना। तो अगर भीड़ रहेगी एक ही गेट पर तो क्या होगा, दिक्कत होगी। अभी आप कई रोड देखे होंगे जो सिंगल होता है, आने जाने का एक ही रोड होता है, तो वहाँ पर ज़्यादा भीड़ होती है। और अगर अलग-अलग रोड आने के लिए दूसरा, जाने के लिए दूसरा, तो वहाँ पर कभी जाम नहीं लगता है। उसी तरह से दो होल बना देता है कीपर, ताकि एक होल से मधुमक्खियाँ एंट्री कर जाएँ और दूसरे होल से निकल जाएँ। इससे फ़ायदा होता है बी कीपर का, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा शहद मधुमक्खियाँ जुटा सकें। तो दो होल होता है, one is for entrance and other for exit, और दूसरा निकलने के लिए ऑफ बीज मतलब मधुमक्खियों के, मधुमक्खियों को निकलने और एंट्री करने के लिए अलग-अलग दो होल होते हैं। The swarmed bees usually come to the box on their own accord. कभी-कभी तो ऐसा होता है कि स्वार्म्ड बीज का मतलब हवा में उड़ रही मधुमक्खियां, यानी वृंदन कर रही मधुमक्खियां। वृंदन करने वाली मधुमक्खियां कौन होती हैं, जैसे कहीं से वो छत्ता छोड़ करके और दूसरे जगह लगाने की कोशिश में उड़ती हैं, तो वो स्वार्म्ड बीज होती हैं, यानी वृंदन कर रही मधुमक्खियां होती हैं। तो ऐसी मधुमक्खियां तो कभी-कभी स्वतः आकर के अपनी इच्छा से इस बॉक्स को सिक्योर प्लेस समझ करके उसमें बैठ जाती हैं। तो इसी बात को यहाँ पर कहा गया है, द स्वार्म्ड बीज यानी उड़ रही मधुमक्खियाँ usually come to the box, सामान्यतः आकर के बॉक्स में बैठ जाती हैं, ऑन their own accord, अपनी इच्छा से बैठ जाती हैं, उसमें आ जाती हैं। सम बी कीपर, कुछ ऐसे बी कीपर होते हैं यानी मधुमक्खी पालन करने वाले होते हैं, use to take the cluster of the swarmed, swarmed from the tree and keep them in hive. कुछ ऐसे बी कीपर होते हैं, सम बी कीपर का मतलब कुछ bee keeper use to take the cluster, वो मधुमक्खियों का एक गुच्छा यूज करते हैं, यानी मधुमक्खियों का इतना सा अगर झुंड ले लिए तो उसको बी क्लस्टर बोलेंगे। तो take the cluster of swarmed, यानी स्वार्म्ड का मतलब वही उड़ रही मधुमक्खियों का क्लस्टर, यानी कि इतना सा गुच्छा ले लेंगे, फ्राम द ट्री किसी पेड़ से ले सकते हैं, and keep them in hive, और उसे ला करके छत्ते में रख देते हैं। कुल मिलाकर आप इतना समझ लीजिए कि जो मधुमक्खियाँ होती हैं कभी-कभी स्वतः आकर के इस बॉक्स में आ जाती हैं, और कभी-कभी बी कीपर जो होता है वह खुद ही थोड़ा सा क्लस्टर ले करके उड़ती हुई मधुमक्खियों का या किसी पेड़ से ले करके शहद छत्ते के अंदर ला करके रख देता है। तो अब देखिए, तो इसके बाद आप हेडिंग डाल देंगे extraction of honey. Extraction of honey का मतलब इस पुरानी वाली विधि में छत्ते से शहद को कैसे निकाला जाता है। तो आसान तरीके से निकाला जाता है, समझिए कैसे निकाला जाता है। जैसे मान लीजिए कोई ये पेड़ है, पेड़ से छत्ता लटक रहा होता है तो इसके नीचे आग जला देते हैं। आग जलाने से क्या होता है कि कुछ मधुमक्खियाँ तो इस पी वो जान जाती हैं कि आग जल गई है तो जल्दी से छत्ते छोड़ करके तो भाग जाती हैं, लेकिन कुछ मधुमक्खियाँ जो नहीं समझ पाती हैं आग जलाया गया या एकदम छत्ते के नीचे होती हैं, अचानक आग जलाया गया तो कुछ मधुमक्खियां क्या होती हैं जल करके मर जाती हैं, यानी उसी आग में गिर जाती हैं और जल करके ख़त्म हो जाती हैं, और कुछ तो उड़ जाती हैं। कुल मिलाकर क्या हुआ कि छत्ता मधुमक्खियों से फ्री हो गया, यानी छत्ता खाली हो गया। अब छत्ते को पीस पीस में काट लिया जाता है और काट करके उसे किसी कपड़े में रख करके तेज़ी से अगर आप निचोड़ देंगे, मजबूती से निचोड़ देंगे, तो अब छत्ते के अंदर जो शहद था वह जो है नीचे निचोड़ करके किसी बर्तन में गिर जाएगा। कभी-कभी जो है आग न जला करके किसी धुएं का प्रयोग किया जाता है जिससे मैक्सिमम मधुमक्खियां उड़ जाती हैं, यानी कि उनका नुकसान नहीं होता है। तो इस तरह से पुरानी विधि में शहद को छत्ते से प्राप्त कर लिया जाता है। अब लिखेंगे कैसे इस बात को, देखिए हेडिंग डाल देंगे एक्सट्रैक्शन ऑफ हनी। अब देखिए नीचे क्या लिखेंगे, इन दिस मेथड, यानी इस विधि में, फॉर हनी एक्सट्रैक्शन यानी शहद को निकालने के लिए, बर्निंग द फायर आग जला देते हैं, नियर द बी हाइव यानी कि शहद मक्खी जो है उसके छत्ते के पास आग जला देते हैं, जिससे होता क्या है, as a result of which परिणाम स्वरूप बीज आर आइदर किल्ड मधुमक्खियां या तो मर जाती हैं, आर स्केप ऑफ या बच करके निकल जाती हैं। फिर नीचे लिख देंगे further the hive full of honey यानी शहद से भरा हुआ छत्ता Is being removed, उसे रिमूव कर लिया जाता है, निकाल लिया जाता है, एंड कट इनटू पीसेस, और उसे छोटी छोटी पीस में, टुकड़े में काट लिया जाता है, and again squeeze to get honey, और बाद में उसे निचोड़ करके शहद को प्राप्त कर लेते हैं। इसके बाद फिर आप थोड़ा सा और दिखा देंगे पैराग्राफ चेंज करके, नीचे लिख देंगे सम स्मोकिंग इज डन, कभी-कभी वहाँ नीचे धुआँ कर दिया जाता है, सो that इस प्रकार द बीज में एस्केप फ्रॉम their hive, अपने छत्ते से बच करके निकल जाती हैं मधुमक्खियाँ, अगर धुआँ किया जाएगा तो। लेकिन अगर डायरेक्ट आग जला दिया जाता है तो बहुत सारी मधुमक्खियाँ आग में गिर करके मर जाती हैं। अगली देखिए इंपॉर्टेंट हेडिंग आप डाल देंगे ड्राबैक ऑफ Indigenous मेथड, यानी जो पुरानी विधि है Indigenous मेथड है, इसकी कुछ कमियां हैं, इन्हीं कमियों की वजह से हमें Moderm मेथड लाना पड़ा। अब वो कौन-कौन सी कमियां हैं वो देख लीजिए। तो पहले आप नीचे लिख देंगे the indigenous method of bee keeping suffers from number of drawback, यानी कि जो Indigenous मेथड है bee keeping यानी मधुमक्खी पालन की, suffers from number of drawback यानी कि बहुत सारी कमियों से पीड़ित है। नंबर ऑफ मतलब बहुत सारी कमियों से, ड्यू टू विच जिसकी वजह से it is not recommended by, uh, present day panel, यानी कि वो जो आधुनिक समय की प्रेजेंट डे वर्तमान समय की जो सूची है उस सूची में, उस लिस्ट में इसको रखा नहीं जाता है, यानी कि मधुमक्खी पालन की विधि के अंदर इसको माना ही नहीं जाता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारी कमियां हैं इसके अंदर। आगे लिख देंगे दीज ड्राबैक्स आर, यानी वो कमियां इस प्रकार से हैं। तो पहली कमी क्या है, honey become impure because at the time of squeezing the brood cells, pollen cells, honey cells and larvae are also extracted. इसका मतलब ये हुआ कि जिस समय, अ, देखिए क्या लिखा है, हनी बिकम इम्प्योर, यानी कि इस विधि में जो शहद प्राप्त होता है वो प्योर नहीं होता है, इम्प्योर होता है। क्यों इम्प्योर होता है? क्योंकि जब इसका स्क्वीजिंग किया जा रहा था, इसको निचोड़ा जा रहा था, कपड़े में रख करके इसके छत्ते को निचोड़ रहे थे ना शहद प्राप्त करने के लिए, तो निचोड़ते समय ही क्या हुआ कि कुछ उसके अंदर ब्रूड सेल थी छत्ते के अंदर, और पॉलन सेल थी, हनी सेल थी, शहद वाली सेल थी, वो तो चाहिए ही, बाकी ये सेल और ये सेल, इसके अलावा कुछ उसमें लार्वा थे, ये सभी उसी छत्ते में निचोड़ दिया गया। तो जिस तरह से शहद गिराना, उसी तरह से लार्वा प्यूपा के जूस भी उसी शहद में गिर गए। तो बताइए प्योर हुआ? बिल्कुल नहीं, ये इम्प्योर हनी है। तो एक बहुत बड़ी कमी है, इसीलिए इसे वर्तमान समय की मधुमक्खी पालन की सूची में इस विधि को नहीं रखा जाता है। और भी कई कमियां हैं। तो देखिए दूसरी कमी क्या है, The colony become weak, colony काफ़ी कमज़ोर हो जाती है due to killing of eggs and the larvae at the time of squeezing. इसका मतलब ये हुआ कि कॉलोनी काफ़ी कमज़ोर हो जाती है जिस समय उसकी स्क्वीजिंग की जा रही थी, यानी छत्ते को निचोड़ा जा रहा था कपड़े वगैरह में रख करके, उस समय कॉलोनी काफ़ी कमज़ोर हो जाती है, इसलिए क्योंकि उसके साथ जो उसके लार्वा थे, प्यूपा थे, अंडे थे, ये सभी वहाँ पर निचोड़ करके किल कर दिए गए, तो आगे की जनरेशन कैसे आएगी? तो इस प्रकार कॉलोनी पूरी तरह से कमज़ोर हो जाती है। तो एक ये भी कमी है। अब देखिए तीसरी कमी क्या है, formation of new hive by escaped bees require extra energy which affect the yield. देखिए जब नए छत्ते का निर्माण करना होता है, फॉर्मेशन ऑफ न्यू हाइव यानी जब नए छत्ते बनाना होता है, बाय द एस्केप्ड बी यानी जो मधुमक्खियां बच करके निकल गई थी वो अगर नए छत्ते बनाती हैं तो रिक्वायर्ड एक्स्ट्रा एनर्जी, काफ़ी एनर्जी उसमें रिक्वायर होती है, बहुत ज़्यादा ऊर्जा लगती है, विच इफेक्ट द यील्ड, जो उसके प्रोडक्शन को प्रभावित कर देता है। अब देखिए क्यों ज़्यादा एनर्जी लगती है, क्यों? क्योंकि जो पहले जनरेशन, इसके पहले वाले जो अंडे बच्चे थे यानी लार्वा, प्यूपा, एग, ये सभी नष्ट हो गए थे, तो अब दोबारा फिर अपनी कॉलोनी को डेवलप करेंगे, कॉलोनी को बढ़ाएंगे तो एक्स्ट्रा एनर्जी चाहिए। तो एक्स्ट्रा एनर्जी चाहिए तो सारी एनर्जी तो अपनी कॉलोनी को बढ़ाने में लगा देते हैं, तो फिर शहद कब लाएंगे? काफ़ी देर हो जाती है, तब तक फ्लावरिंग सीजन समाप्त हो जाता है, तो ऐसे में दिक्कत होती है, तो शहद पूरी तरह से प्रभावित हो जाता है, बहुत कम प्रोडक्शन हो जाता है, क्योंकि जो जनरेशन शहद को प्राप्त करती वो तो, अ, शहद को निचोड़ते समय, पिछली बार जब शहद निचोड़ा जा रहा था तो उसी समय किल कर गए थे। अगर वो सभी अंडे बच्चे यानी कि लार्वा, प्यूपा, अंडे बचे होते तो फिर नई कॉलोनी का निर्माण तो नहीं न करना होता, वो तुरंत ला करके शहद भरना शुरू कर देते। लेकिन इस विधि में तो लार्वा, प्यूपा और अंडे ये सभी किल कर दिए जाते हैं। बाकी देखिए नेक्स्ट कमी क्या है, the activities of the bees can be controlled. इसमें जो मधुमक्खियों की एक्टिविटी होती है, उनकी सक्रियता होती है, यह जो है स्मोकिंग करने से या नीचे आग जलाने से या शहद को निचोड़ते समय, छत्ते को निचोड़ते समय इनकी एक्टिविटी को कंट्रोल कर दिया जाता है, यानी कि पूरी तरह से कम कर दिया जाता है। ये भी एक कमी है। बाकी अगली कमी है the hivation of bees on same place in only matter of chance. इसका मतलब ये हुआ कि जिस स्थान पर मधुमक्खियां एक बार बच करके निकल गई जिस स्थान से, या कुछ को जला दिया गया, या उनके छत्ते को निचोड़ करके उनके लार्वा प्यूपा को किल कर दिया गया, ऐसे स्थान पर पुनः हाइवेशन करना, the hivation of bees on the same place यानी उसी स्थान पर हाइवेशन करना। हाइवेशन करने का मतलब छत्ता बनाना, केवल मैटर ऑफ चांस होता है, बहुत कम चांस होता है कि वहाँ पर छत्ते बनाएं। कोई भी मधुमक्खियाँ हो, अगर एक जगह जहाँ पर उनको जला दिया गया, धुएं दिखाकर भगा दिया गया, या फिर उनके छत्ते को नष्ट कर दिया गया, ऐसे जगह पर बहुत कम चांस है कि दोबारा वहाँ पर मधुमक्खियाँ छत्ते लगाएं।
अगला देखिए क्या है, the honey robbers like rat. कुछ हनी, हनी को नष्ट करने वाले होते हैं, हनी चूसने वाले होते हैं, यानी शहद को, शहद की चोरी करने वाले होते हैं, लुटेरे। रॉबर्स मतलब होता है लुटेरे। कुछ शहद के लुटेरे होते हैं जैसे कि रैट यानी चूहा, एंट यानी कि चींटी, वेब्स। वेब्स का मतलब एक हाड़ा होता है, मधुमक्खियों की ही तरह से होता है, साइज में काफ़ी बड़ा होता है। आप किसी मिठाई वगैरह की दुकान पर देखे होंगे बड़े-बड़े हाड़े होते हैं, ये भी काट लेते हैं और मधुमक्खियों से भयंकर काटते हैं एकदम। मधुमक्खी काटने के बाद अगर इतना फूल रहा है तो हाड़ा काटने से बहुत ज़्यादा फूल जाता है, ये बहुत तगड़ा काटते हैं हाड़ा। लेकिन ये वैसे नहीं काटेंगे, कहीं दब उब जाते हैं तब काट सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप जग पकड़ रहे हैं, जग पे बैठा हुआ पकड़ा गया तो काट लेगा, इस तरह से काटते हैं तो काफ़ी तगड़ा फूलता है इसमें। तो वेब से भी हनी का लुटेरा है। एंड मंकी यानी बंदर में इफेक्ट the hive easily, ये सभी छत्ते को आसानी से इफेक्ट कर सकते हैं, प्रभावित कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे छत्ता डाल उल पर लगा दिया जाता है या फिर दीवार से चिप चिपक कर लगा रहता है। तो ऐसे में चाहे मद, चाहे बंदर हो या फिर जो है चूहा हो, चींटियाँ हैं या वेब्स यानी कि हाड़ा है, ये सभी छत्ते को नुकसान पहुंचा सकते हैं आसानी से। अगला है the hazard created by climatic factor can not be controlled, यानी कोई प्राकृतिक आपदाओं के द्वारा अगर इसे नुकसान पहुंचता है तो आप इसे अपने इच्छा अनुसार कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह छत्ता जो है पेड़ पर लगा होता है या फिर दीवार से चिपका होता है। अगर तेज़ आंधी आई या फिर बारिश हो रही है या फिर और कोई प्राकृतिक आपदा है तो आप ऐसे में इनको बचा नहीं सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत सारी कमियाँ हैं इसके अंदर, जिसकी वजह से हमें मॉडर्न मेथड लाना पड़ा। तो आशा है कि आप अच्छे से समझ गए होंगे कि पुरानी विधि क्या है, कितने तरह के इसमें छत्ते बनाए जाते हैं, कैसे इनका शहद निकाला जाता है और इसमें कमियां कितनी हैं, तो आप समझ गए होंगे। बाकी हम नेक्स्ट video main मिलते हैं Moderm method of bee keeping के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।